नमस्कार, मैं रोहित महाजन। आज staff nurse MNS यानी कि military nursing services exam के लिए Previous year question paper में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जो आज हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन, वो आपका जो है staff nurse का कोई भी एग्ज़ाम हो, एम्स का हो, MNS का हो, या फिर हिमाचल का एग्ज़ाम हो आपका staff nurse का, कमीशन का हो, या फिर किसी भी स्टेट का दिल्ली सर्विस कमीशन का हो, है ना, किसी भी स्टेट के कोई भी nursing का एग्ज़ाम हो, तो ये वीडियो आपको जो है हेल्पफुल रहने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो वीडियो को लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन आ सके। तो पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। तो देखिए, आपने तैयारी तो काफ़ी की हुई है और चौदह तारीख को आपका जो है एग्ज़ाम है। तो आप क्वेश्चन पढ़िए और कमेंट कीजिए और लास्ट में टोटल लगाइए कि आपके कितने मार्क्स बनते हैं ना। तो पहला क्वेश्चन देखिए आप। तो पहला क्वेश्चन है, the enzyme that is elevated in myocardial infarction is. तो बिल्कुल जी, अगर आपने कमेंट कर दिया तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is an autonomy. तो पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए, ऑप्शन देखिए और then comment कीजिए। तो अगर आपने कमेंट कर दिया तो बिल्कुल जी राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन यानी कि बी ऑप्शन इसका जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how to how to straighten the ear canal for proper administration of an optical medication to a two year old child. तो बिल्कुल जी कमेंट कीजिए। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, pull the ear down and back. तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, what is the position is best to place the patient who is in shock. तो बिल्कुल जी कमेंट कीजिए और आपका जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, हेड लो पोजीशन। ठीक है जी, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the normal colour of the tympanic membrane. तो बिल्कुल जी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आ जाएगा, पियरली ग्रे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन REASONING का क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये साइलॉक्स चैप्टर होता है REASONING का। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। साइलॉक्स की टू कैटेगरीज होती है, एक होती है सिंपल और एक होती है पॉसिबिलिटी, बट आपको सिंपल ही कैटेगरी आती है। तो एक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अगर आपने वो वीडियो देख ली, पंद्रह बीस मिनट की होगी, तो गारंटीड ज़िंदगी में कभी आपको इस चैप्टर में डाउट नहीं आएगा और हमेशा आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही होगा। चाहे आप एच एस की तैयारी कर रहे हैं, I S की तैयारी कर रहे हैं, सी सेट में भी ये क्वेश्चन आपको दिखाई देता है, ठीक है। तो, तो अभी डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है, हम पहला पहला अक्षर लेंगे ऑल सी आर पी, ऐसी जो है इसकी डायग्राम बनती है, ठीक है। फिर कह रहा है नो पी इज ओ, ठीक है, तो ये इसकी डायग्राम बन गई। तो दोबारा देखिए, ऑल सी इज पी, ठीक है। तो याद रखिए जब किसी का ऑल का रिलेशन है तो सम का इनबिल्ड होता है, ठीक। और नो पी इज ओ, तो जब इस पूरे गोले का इसके साथ नो का रिलेशन है तो जो इसके अंदर बैठा होगा उसका भी नो का है, और नो में सम नॉट इनबिल्ड होता है, ये याद रखिए, ठीक है। अब कंक्लूजन क्या है, नो ऑनियन इज कैरेट, यानी कि नो ओ इज सी, तो नो ओ इज सी। देखिए इस सर्कल का इसके साथ नो का है तो इस सर्कल का भी इसके साथ नो का होगा, याद रखिए, ठीक है। एक एग्जाम्पल देता हूं, मान लो कोई पेशेंट है आपका, ठीक है, कोई पेशेंट है आपका, वो सर से लेके पैर तक मरा है, यानी कि नो का रिलेशन हम बोलते हैं मरा है, तो वो पैर से लेके सर, सर तक भी क्या होगा, मरा ही होगा। जो बंदा पूरा मरा है तो वो थोड़ा भी क्या होगा, मरा होगा, यानी कि नो में सम नॉट इनबिल्ड होता है इन शॉर्ट। तो वही पूछ रहा है नो ओ इज सी, तो बिल्कुल जी नो ओ इज सी सही रिलेशन है, तो ये ट्रू हो जाएगा। कह रहा है नो सी इज ओ, तो वही पूछ रहा है कि नो सी इज ओ, ठीक है। तो इस पूरे गोले का इसके साथ नो का है तो अंदर वाले का भी नो का ही होता है, तो ये भी ट्रू हो जाएगा। तो इसमें ओनली हम देखते हैं ये बिल्कुल जी सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, बोथ फॉलो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वीडियो देखिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। तो डायरेक्शन का टॉपिक बड़ा अच्छा टॉपिक है, ठीक है। इसका भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इसकी भी वीडियो हमने, अगर आप प्ले लिस्ट में जाएंगी तो REASONING में आपको मिल जाएंगी। फिर भी आपको जो है अगर स्पेशल वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, बना देंगे, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप देख लेना। चलो अभी ये क्वेश्चन देखिए। तो सबसे पहले आपको डायरेक्शन का बेसिक क्लियर होना चाहिए। तो याद रखिए सबसे ऊपर होता है नॉर्थ, सबसे नीचे होता है साउथ, राइट हैंड में होता है ईस्ट, लेफ्ट में होता है वेस्ट, ठीक है। तो कह रहा है two man Rajesh and Naveen start from same point. हम ये ले लेते हैं, है ना, सेम पॉइंट थोड़ा नीचे करके ले रहे हैं, वैसे मिडिल पॉइंट होता है आपका ऐसे यहाँ करके ना, पर ऊपर जगह कम है तो इसलिए हम नीचे से ले रहे हैं ना। तो थोड़ा सा हम चेंजेस कर लेते हैं, क्योंकि ये साउथ ले लिया, ये वेस्ट ले लिया, ये ईस्ट ले लिया, ठीक है। तो यहाँ से ले लेते हैं क्योंकि सारे ऊपर की तरफ जा रहे हैं। तो कह रहा है राजेश दस किलोमीटर नॉर्थ में गया, तो ये हमने राजेश चला दिया दस किलोमीटर नॉर्थ में, तो नॉर्थ ऊपर होता है ना। देन ईस्ट में पाँच किलोमीटर, आपके राइट हैंड साइड में ईस्ट होता है पाँच किलोमीटर, ठीक है, यहाँ पहुँच गया।
फिर लेफ्ट में अब आप यहाँ पहुँच गए, आपका लेफ्ट देखिए कौन सा है, आपका ये नीचे वाला राइट है और ये आपका लेफ्ट है, ठीक है ना। तो अब लेफ्ट में कितना जाना है इसने, छः किलोमीटर, तो हम रख लेते हैं ये छः आ गया, ठीक। तो ये कौन चला, राजेश, आर रख दिया, राजेश चला। अब देखिए उसी पॉइंट से नवीन चला आठ किलोमीटर ईस्ट की तरफ। अब ये ध्यान रखिए ये पाँच है तो यहाँ तक नवीन पाँच चल गया, अब तीन और चला गया तो हम यहाँ तक लेते हैं तीन, तो आठ नवीन अब यहाँ पहुँच गया, ठीक है, ये एरो पे, तो ये यहाँ पे पहुँच गया नवीन, ठीक है। अब जी आठ चला गया ईस्ट की तरफ नवीन, देन नॉर्थ में गया पंद्रह किलोमीटर। अब ध्यान दीजिए ये दस है तो ये भी दस होगी यहाँ तक, ठीक है। आगे जाना है पाँच किलोमीटर, तो ये छः है, इससे थोड़ा सा डाउन जाना है तो ये पाँच किलोमीटर, याद रखिए यहाँ तक रखते हैं हम आमने सामने इसका डिस्टेंस, ठीक है। तो ये पंद्रह चला गया, कौन, नवीन कुमार जी पंद्रह चले गए नॉर्थ की ओर, ठीक है। अब कह रहा है टर्न टू लेफ्ट तीन किलोमीटर, तो ये अपना, अब आप यहाँ खड़े हो, आपका लेफ्ट देखिए कौन सा है, जो आपका राइट होता है वो राइट होता है, जो आपका लेफ्ट होता है लेफ्ट होता है ना। तो तीन किलोमीटर, अब ये तीन है तो ये भी तीन यहाँ बिल्कुल यहाँ मिल जाएगा, क्योंकि ये सेम पाँच पॉइंट ये है ना, पाँच पाँच किलोमीटर है ना, फिर ये तीन है तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये पहुँच गया यहाँ पे, तो ये तीन। तो अब ये देखिए, आप देखिए ये राजेश है ना, ये राजेश खड़ा है ऊपर, तो ये नवीन आ गया, ये नीचे, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि where is he standing from point. अब देखिए नवीन से अगर हम बात करें राजेश की दूरी कितनी है, देखिए ये पाँच है और ये छः है, एक किलोमीटर यहाँ तक हो गया ना, ये पंद्रह है, पंद्रह यहाँ तक कट हो गए, ऊपर एक बचा, ठीक है, पाँच और एक छः, तो ये एक किलोमीटर जो है डिस्टेंस है ना। अब क्वेश्चन पूछा जाता है, मान लो कि बताइए जो नवीन है वो राजेश से किस दिशा में है, तो बिल्कुल जी नवीन साउथ में है, यही क्वेश्चन पूछा गया था कि नवीन साउथ में है। ये देखिए ना आप, ये राजेश खड़ा है, ये नवीन खड़ा है, तो नवीन साउथ में हुआ, राजेश नॉर्थ में है, तो राजेश के साउथ में है नवीन, तो एक किलोमीटर साउथ आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर पूछा जाता है कि नवीन से राजेश कहाँ है, तो बिल्कुल जी नवीन से राजेश जो है नॉर्थ में है एक किलोमीटर, इनका आपस में डिस्टेंस है। तो बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, एक बार डायरेक्शन का आप अच्छे से देख लीजिएगा, फिर आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, है ना।
अब नेक्स्ट आ गया कोडिंग डिकोडिंग का चैप्टर। तो सबसे पहले तो आपको अल्फ़ाबेट कोड याद करने पड़ेंगे, उसके बाद मैंने इसकी भी वीडियो बनाई हुई है कोडिंग डिकोडिंग की, वो देखनी पड़ेगी। उसके बाद आपको ज़िंदगी में कभी डाउट आएगा नहीं। और प्रैक्टिस भी चाहिए इसमें थोड़ी सी, है ना। अब फायर का कोड है ट्वेंटी, पहले अल्फ़ाबेट आपको याद होने चाहिए। एफ का होता है सिक्स, आई का होता है नाइन, आर का होता है एटीन, ई का होता है फाइव। तो ये किसी भी हालत में बीस नहीं बनता, इसका मतलब ये लॉजिक नहीं लगेगा, ख़त्म। कोड का इसका कोई लोचा ही नहीं है। इसके ये अल्फ़ाबेट कितने हैं? चार। चार को अगर पाँच से गुणा करेंगे तो बीस आ जाएगा। इसके अल्फ़ाबेट कितने हैं? छः। छः को पाँच से गुणा करेंगे तीस आ जाएगा। इसका अल्फ़ाबेट कितने हैं? पाँच। पाँच को पाँच से गुणा करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। यानी कि नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट की पाँच से मल्टीप्लाई हो रही है। तो क्वेश्चन क्या? हिस्ट्री। तो how many alphabet of history? तो सेवन। तो seven into five is equal to thirty five. तो बिल्कुल जी fourth option is the right answer. तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो कई बार क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जिसमें बेफजूल लॉजिक होता है, ठीक है, जिसका कोडिंग से कोई लेना देना नहीं होता। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल वैसा था। तो बिल्कुल जी बिना टाइम गवाए अब हम नर्सिंग के सेक्शन पे चलते हैं। तो बिल्कुल आपने जल्दी से कमेंट करना है, मैं आपको क्वेश्चन बताता जाऊंगा, देखते हैं आपके कितने मार्क्स बनते हैं और जितने भी आपके नर्सिंग के एग्ज़ाम हैं आपको थोड़ा लेवल का पता चल जाएगा। तो आज हम नर्सिंग के लास्ट सेवन ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो पहला क्वेश्चन देखिए, the branch of biology which deal with the study of inheritance. तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल जी डी ऑप्शन जेनेटिक्स जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो सेकंड क्वेश्चन देखिए, डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन कॉजेज। तो बिल्कुल जी पहले दो मिनट सोचिए फिर कमेंट कीजिए, तभी फ़ायदा है वीडियो देखने का। तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the changes in the genetic material is defined as. तो बिल्कुल जी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, mutation. Which of the following is the best source of vitamin A? तो ये तो आपको आता होगा, तो बिल्कुल जी कैरेट इसका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the youngest of the formalised discipline of natural science. तो बिल्कुल जी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, बायोलॉजी। तो वीडियो को सभी के साथ तो वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर करें और अच्छे लगे तो लाइक भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who coin the term vitamin. तो विटामिन की टर्म को किसने जो है खोजा था? तो सिक्स ऑप्शन, सिक्स क्वेश्चन का क्या ऑप्शन सही आंसर आ जाएगा? तो बिल्कुल जी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, M S Swaminathan belongs to dash district of Kerala. तो बिल्कुल जी सेवन्थ का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगर आपको आता है तो कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताइए, तभी पता लगेगा कि आप कितने पानी में हैं, क्या आप तैयारी करके पेपर देने जा रही हैं कि टाइम पास करने जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the branch of medicine that study of blood. तो एट्थ का बिल्कुल जी करेक्ट आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन, ये आपको आना चाहिए। देखिए सभी के पिता का नाम तो सभी को जो है आना चाहिए। तो फादर ऑफ मेडिसिन इज, तो नाइन्थ का आ जाएगा बी ऑप्शन, क्योंकि मेन मेन क्वेश्चन है। फादर जो होते हैं मेडिसिन हो गया, या फिर फादर ऑफ nursing कमेंट करके बताइए कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए tenth, presence of haemoglobin in blood is measured by. ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, तो टेंथ का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। साथ में कमेंट कीजिए जो हमारे अंदर ब्लड होता है तो जो उसकी रेडनेस होती है वो किसके कारण होती है, कमेंट जरूर करें। तो सोई ना, वीडियो को जरूर लास्ट तक देखें और वीडियो पे बने रहें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who discovered the blood circulation system of human body. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो ऑप्शन डी इसका विलियम हार्वे राइट आंसर आ जाएगा। तो कमेंट कीजिए ब्लड ग्रुप जो है किसने खोज की थी ब्लड ग्रुप की, ठीक है, कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, disease which are easily transmitted from one person to another. तो ट्वेल्थ का बिल्कुल जी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। साथ में एड्स की फुल फॉर्म कमेंट कीजिए, ठीक है, और ये भी बताइए कि एड्स डे जो है कौन सी डेट को मनाया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए thirteenth, blood group are discovered by. तो बिल्कुल जी लैंडस्टेनर जो है बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेल्थ इज अफेक्टेड बाय. तो फोर्टीन्थ का अगर हम बात करें, इन सभी से इफेक्ट होती है आपकी हेल्थ, तो ध्यान रखिए अपनी हेल्थ का। तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, universal recipient blood group is. देखिए दो प्रकार के ब्लड ग्रुप होते हैं, एक होता है यूनिवर्सल डोनर, एक होता है यूनिवर्सल रिसिपिएंट, जो जो है कि सभी का ब्लड जो है पी सकता है, उसको रिसिपिएंट बोलते हैं ना। तो जो सी ऑप्शन है A B group, A B है ना, ए बी पॉजिटिव जो होता है वो सभी का खून पी जाता है। और ऐसा कौन सा जो बेचारा सभी को खून दान देता रहता है, तो वो होता है ओ नेगेटिव, जिसको यूनिवर्सल डोनर हम कहते हैं। तो ये ध्यान रखिए, कमेंट करके तो आपने बताना ही है कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी, तो ये ज़रूर आप बताइए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, among known infection disease dash is the major cause of death. तो बिल्कुल जी कैंसर आप सभी को पता है, इसका सही आंसर आ जाएगा। तो बताइए कैंसर की स्टडी को क्या कहते हैं, कमेंट जरूर कीजिए। बाकी मिनिमम और मैक्सिमम डायबिटीज़ कितनी होती है जो फिट बंदा है, ठीक है, उसका लो और अपर का बताइए जी क्या होता है डायबिटीज़ का। और हाइपरटेंशन मिनिमम मैक्सिमम कितना होता है ये भी जो है आप कमेंट करके बताएं। तो डायबिटीज़ नॉर्मल बंदे की कितनी होनी चाहिए, ठीक है, खाली पेट और खाना खाने के बाद, ये कमेंट कीजिए। और हाइपरटेंशन यानी कि बीपी नॉर्मल बंदे का अपर और लो का कितना होना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ में जो बीपी चेक करने वाली मशीन होती है उसकी खोज किसने की थी, ये भी कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the important factors of maintain good health are. तो ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो आपकी हेल्थ को अच्छा रखते हैं, तो all of the above. Exercise आप करते होने, बाकी भी आपको पता ही है ना, डाइटिंग तो सारे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए eighteenth, anaemia due to deficiency of iron is. तो बिल्कुल जी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। बाकी देखिए अगर हम बात करें, कमेंट कीजिए कि एक यंग गर्ल में कितना ब्लड होना चाहिए और एक यंग बॉय में कितना खून होना चाहिए, ठीक है। और सिवियर एनीमिक जो लेडीज़ होती हैं वो कितना, अगर आपका ब्लड कम है जिसको सिवियर एनीमिया कहा जाता है, वो भी कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the the causative organism of typhoid fever. तो नाइनटीन्थ का बिल्कुल जी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो कमेंट करके बताइए जी जो टाइफाइड का टेस्ट होता है उसको क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, universal donor blood group is, ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि वैसे ओरिजिनल होता है ओ नेगेटिव, ठीक है। आर एच की फुल फॉर्म बताइए, आर एच क्या होता है ना, तो फुल फॉर्म कमेंट कीजिए। और the confirmation test of typhoid fever is, तो ये तो अभी आपको बता दिया जो कमेंट आपने करना था, तो विडाल टेस्ट होता है, ऑप्शन सी बिल्कुल इसका जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो बताइए मोंटॉक्स टेस्ट किस लिए होता है, ये आपको पता होगा, ठीक है, कमेंट जरूर करें अगर आपको आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, blood bank of human body, तो बिल्कुल जी स्प्लीन उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो अच्छा कमेंट कीजिए, एक होता है वाइल्ड जूस, तो पहली बात वाइल्ड जूस कहाँ स्टोर होता है, कमेंट कीजिए। और सेकंड कमेंट कीजिए वाइल्ड जूस स्क्रीट कौन करता है, ठीक है, तो ये जरूर कमेंट करके बताइए। और साथ में ये कमेंट करके बताइए एक टेस्ट होता है लीवर का, उसका नाम क्या है। साथ में किडनी का जो टेस्ट होता है उसका भी नाम कमेंट कर दीजिए। और हार्ट के भी एक तो इको टेस्ट होता है और एक होता है ईसीजी, ठीक है, ईसीजी। तो जो दिमाग का टेस्ट होता है वो कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a classical typhoid case in medicine is related with, तो बिल्कुल जी 23 का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। ए ऑप्शन बिल्कुल जो है 23 का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए कमेंट करने के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप सो ना जाएं, और कमेंट करेंगे तो आपका नॉलेज थोड़ा चेक हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा। नहीं पता गूगल से चेक करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, pathogens that cause disease in man are, तो 24 का बिल्कुल जी डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, all the above. Next question है, a person of blood group A B can give blood to, तो ये हमने पहले क्लियर कर दिया। देखिए ये ले सकता है सभी का और दे सकता है सिर्फ अपने वाला, तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। जो ये होता है ये सभी को दे सकता है बट ले अपने वाला सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the disease pneumonia is human infect which part of lungs, तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा एल्वियोली है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 27, the common sign and symptoms of typhoid fever are, तो बिल्कुल जी डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, all are common. Next question देखिए, in blood largest corpuscles are, तो बिल्कुल जी ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा आरबीसी। तो आरबीसी होते हैं रेड ब्लड सेल। अब ये बताइए आरबीसी की वैलिडिटी कितने दिन होती है, तो 120 डेज की होती है, ठीक है। और एक होते हैं डब्ल्यूबीसी जिनको बोलते हैं वाइट ब्लड सेल्स, जो हमारी जो है मतलब सोल्जर का काम करते हैं हमारी बॉडी में। तो इसकी वैलिडिटी जो है डब्ल्यूबीसी की कमेंट करके बताइए कितने दिनों की होती है। और लिम्फोसाइट, मोनोसाइट ये भी किसकी टाइप्स होती हैं ये भी कमेंट करके बताइए। और डब्ल्यूबीसी की खोज किसने की थी ये भी कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, common bacterial disease in man are the following except. तो बिल्कुल जी मीजल्स, ये ऑप्शन जो है आपका जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टीथ, इन ल्यूकीमिया, तो ये आपको पता है किसकी टाइप है, ब्लड कैंसर की। तो उसमें क्या होता है, तो बिल्कुल जी आपके वाइट ब्लड सेल जो हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the common cold infect the nose and respiratory passages but not. तो थर्टी वन का बिल्कुल जी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है इसका, लंग्स। देखिए हमारे अंदर दो प्रकार के दो लंग्स होते हैं, आपको पता है ना। तो ये बताइए एक लंग छोटा होता है, एक होता है बड़ा, तो कौन सा लंग जो है वो बड़ा होता है, कमेंट करके बताइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the amount of blood supply to brain per minute is, तो 750 एम एल इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The common sign and symptom of the common cold is, तो 33 का जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन जी, the average life of red blood cell, ये तो मैंने आपको अभी बता दिया 120 होती है ना, तो डब्ल्यूबीसी की कमेंट करनी थी आपने, नहीं किए तो कर दीजिए। तो Plasmodium enter the human body by the bite of infected dash mosquito, तो बिल्कुल जी ये तो आपको पता होगा, तो साथ में कमेंट कर दीजिए वो कौन सा मच्छर है जिसके कारण से डेंगू होता है, तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा इसका, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the human hormones melatonin is secreted by the gland, तो बिल्कुल जी ए ऑप्शन इसका जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the malarial parasite requires dash dash host to complete its life cycle, तो बिल्कुल जी 37 का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा 2। Which species of malaria is most serious one, तो बिल्कुल जी ये सारी है तो उसी का पार्ट है, बट इन्होंने मोस्ट पूछा है, तो मोस्ट तो यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, table salt is often iodise for certain area to prevent. बिल्कुल जी बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The species of Plasmodium responsible for malaria, तो बिल्कुल जी सी ऑप्शन इसका जो है P malaria is the right answer. चलो मलेरिया बहुत हो गया, तो बताइए मलेरिया की जो है डिस्कवरी किसने की थी, कमेंट कीजिए। और मलेरिया एक वायरस से फैलने वाली बीमारी है कि कौन सी टाइप की बीमारी है, है ना, तो ये भी आप कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 41, prothrombin which help to clotting of blood is released by. तो ये याद रखिए ब्लड जो क्लॉट करता है वो कौन करता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन हो गया, और साथ में ये किसकी हेल्प से करता है क्लॉट, तो बिल्कुल जी लीवर, बी ऑप्शन आपका जो है इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका पैरासाइट कॉज, इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, the difference between lymph and blood is the absence of, तो बिल्कुल जी 43 का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, आरबीसी। तो प्लेटलेट्स की खोज किसने की, कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ascaris is otherwise known as, तो 44 का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, राउंड वॉर्म। नेक्स्ट है, formation of blood corpuscles is known as, तो 45 का बिल्कुल जी ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। The sign and symptoms of amoebiasis are, तो 46 का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, all of the above. Next question आप देखिए, blood does not transport oxygen in, तो बिल्कुल जी कॉकरोचों में नहीं करता है ना, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ascaris are intestinal parasite causes, तो बिल्कुल जी 48 का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which is known as the graveyard of RBC, तो बिल्कुल जी डी ऑप्शन स्प्लीन इसका सही आंसर आ जाएगा। तो ये कमेंट कीजिए आरबीसी कहाँ बनते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ailurophilasis is the other name of, तो बिल्कुल जी 50 का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। Which hormone is mainly secreted by corpus luteum? तो बिल्कुल जी 51 की अगर हम बात करें बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। Which gland of bodies quite large at birth and reduce its size with age? तो बिल्कुल जी ए ऑप्शन थाइमस जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो बताइए पिट्यूटरी ग्लैंड कौन से बॉडी के पार्ट में होता है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है diabetes is under control of. तो 53 का जो है बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। और फुल फॉर्म कमेंट करके बताइए एडीएच की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which lymph organ where all blood cells are produced? तो 54 का बिल्कुल जी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, bone marrow. Which is the female sex hormone? तो बिल्कुल जी ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, vaccine preventable disease are the following except. तो बिल्कुल जी एड्स, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। तो कमेंट करने को बोला था कि एड्स डे जो है कब मनाया जाता है। साथ में ये बताइए पोलियो जो डिजीज़ है ना, जो पोलियो होता है तो वो एक वायरस से होता है, विषाणु से होता है, किससे होता है, ये कमेंट कीजिए। और टीबी का भी कमेंट करके बताइए कि टीबी कैसे होता है, मतलब फैलने से होता है ना, वायरस से होता है कि किससे होता है, ये भी कमेंट कीजिए। साथ में एक आप क्वेश्चन कमेंट कीजिए, जब न्यू बोर्न बेबी को मदर विद इन वन आवर जो है दूध पिलाती है तो उस जो मिल्क को है क्या बोलते हैं, ये कमेंट जरूर कीजिएगा। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, causing disease is caused by hyper activity of. तो बिल्कुल जी 57 का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। The immunity present at the time of birth called. तो 58 का बिल्कुल जी ए ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। Blood is made up of three main component which are. तो ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, है ना, ये सभी होते हैं। तो नेक्स्ट देखिए, Aedes mosquito transmit the following disease except. तो बिल्कुल जी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, मलेरिया। तो नेक्स्ट है, the child was unwilling to part dash his toy. तो ये इंग्लिश आ गई, उसका फिलिंग द ब्लैंक्स आ गया। तो विद his toys. देखिए प्रेपोजिशन होती हैं ये, विद, ऑन, फॉर, एट, है ना, एक आर्टिकल्स होते हैं ए एंड द, तो इंग्लिश भी आपको आनी चाहिए। अब नेक्स्ट जो है आर्टिकल आ गया, it is dash book that won the prize. तो बिल्कुल जी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, इट इज़ अ बुक। देखिए एन कहाँ यूज़ होता है, ए हो गया, द हो गया ना, एन कहाँ यूज़ होता है? तो आपको पता है वॉवल्स हमारे कौन होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये हमारे पांच वॉवल्स होते हैं। तो जिनकी प्रोनाउंसिएशन इन वॉवल से स्टार्ट होती है उनके पहले एन आता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the plane was crashed and passengers, तो ये क्या आ जाएगा फिर इन द ब्लैंक्स में, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, collect the dash from all possible source. तो बिल्कुल जी क्या कलेक्ट करते हैं हम, तो डेटा कलेक्ट करते हैं। A make dash shelter was made for the refugees, तो बिल्कुल जी शिफ्ट आ जाएगा ना। व्हेन डिड द एक्सीडेंट, देखिए ये फिक्स होते हैं ना, तो कम अप आ जाएगा। जैसे लुक के साथ एट लग जाता है, है ना, तो वैसे ही चीज़ें फिक्स होती है, आपको रट्टा मारना पड़ेगा। द वर्ड एडजर्न मीन्स, तो इसका मीनिंग आपको जो है बताना पड़ेगा, पोस्टपोन होता है इसका मीनिंग। तो I dash English since 1995, तो 68 का जो है ए आ जाएगा, हैव बीन स्टडिंग, ठीक है। तो ये टेंस भी थोड़े बहुत आपको आने चाहिए, तो कमेंट करके बताइए हैव के साथ बीन और I N G जहाँ लगता है वो कौन सा टेंस होता है। Joseph is taller than I, C option correct answer आ जाएगा। Prevention is better than cure, B option correct answer आ जाएगा। तो, तो नेक्स्ट देखिए, चूज द ऑड वन, इनमें से आपको चारों में से एक अलग होगा, वो आपको बाहर निकालना है, ठीक है। तो अब देखिए यूरेनस, नेपच्यून, मून, अर्थ, आपको पता है ये ग्रह होते हैं, यूरेनस, ये नेपच्यून, अर्थ, है ना। मून एक स्टार होता है, ठीक है, तो इसलिए मून अलग हो गया, तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बाकी जब आप मून पे पहुंच जाते हो तो आपका वेट कितना रह जाता है, वन बाई सिक्स। बाकी जो यूरेनस जिनके पीछे अस लगा होता है, एक होता है यूरेनस, दूसरा बताइए कमेंट करके कौन होता है, ये उल्टे घूमते हैं, बाकी सारे ग्रह एक दिशा में घूमते हैं, ये उल्टे ग्रह घूमते हैं, याद रखना, ठीक है। और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा होता है कमेंट कीजिए। बाकी पेंसिल्स, बुक्स, पेन ये एक ही जैसे हो गए, ये अलग हो गया, मैंगो, मैंगो फ्रूट हो गया। बाकी जो आपके बुक्स, पेन्स, पढ़ने पढ़ने की चीज़ें होगी। तो पौंडीचेरी, चंडीगढ़, गोवा, लक्षद्वीप, तो इसमें गोवा आंसर आ जाएगा। हार्ट, नोज, लीवर, एब्डोमेन, इसमें जो है नोज आ जाएगा, एब्डोमेन, लीवर, हार्ट सेम होते हैं ना। तो नेक्स्ट देखिए, तो नेक्स्ट देखिए वीट, शुगर केन, राइस, बाजरा, तो शुगर केन इसका जो है राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, लैक्टोमीटर, वोल्टोमीटर, स्पीडोमीटर, डायमीटर, तो आपको पता है डायमीटर इसका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 5 7 11 13 9, इसमें अलग निकालना है। आपको पहले डेफिनेशन पता हो-, होनी चाहिए, what is a prime number. तो प्राइम नंबर क्या होते हैं, जो अपने आप से ही जाते हैं या फिर 1 से चले जाते हैं, that is called prime number. तो 5 7 11 13 ये प्राइम नंबर है, ये सिर्फ अपने टेबल से जाते हैं और एक 1 के टेबल से जाते हैं और किसी से नहीं जाते। 9 प्राइम नंबर नहीं है, इसलिए ये एक इसका आंसर हो गया। और, और 9 जो है 3 का स्क्वायर भी है, ठीक है, बाकी कोई स्क्वायर नहीं है, तो इस केस में भी 9 आपका जो है आंसर हो गया क्योंकि ये अलग हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, होट। अब देखिए पहले हमने ओड वन आउट किया, ठीक है, तो दो चैप्टर होते हैं, एक होती है एनालॉगी, एक होती है क्लासिफिकेशन। तो पहले वाला चैप्टर था क्लासिफिकेशन REASONING का, अब शुरू हो रही है एनालॉगी। एनालॉगी क्या होती है, जैसे जो होट का रिलेशन कोल्ड से है, सेम एज इट इज़ जो ये लिखा हुआ है इसका अगले वाले जो लिखा आएगा उसके साथ सेम रिलेशन होना चाहिए। जैसे मान लो यहाँ पे मैंने लिखा 4, ठीक है, और यहाँ पे मैंने लिख दिया 5 ऐसे, तो 4 के आगे 5 आता है, फिर 4 भी नहीं आ गई। यहाँ पे अगर मान लो 10 आया तो ये अगली टर्म है, तो यहाँ पे 2 बिंदियाँ करके 11 आ जाएगा। तो ये चीज़ होती है। तो आप देखिए होट का अगर हम बात करें कोल्ड आ गया, तो 78 का डी ऑप्शन काइंडनेस बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। 79 देखिए हैंड का ग्लव्स, तो हेड का क्या आ जाएगा, तो 79 का अगर हम बात करें सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आएगा हैट, ठीक है, क्योंकि हाथों में ग्लव्स डालते हैं तो सिर के ऊपर हैट ही डालते हैं। सी शिप और कैमल का क्या आ जाएगा, देखिए सी में क्या चलते हैं, शिप चलते हैं, और कैमल कहाँ चलते हैं, मरुस्थल पे चलते हैं, ठीक है, डिजर्ट पे है ना। तो the study of muscles is called myology. Antibiotic penicillin is obtained from, तो बिल्कुल जी 82 का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा, फंगस। बाकी कमेंट कीजिए पेनिसिलिन की खोज किसने की थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which religion belongs to the Lotus Temple in New Delhi. तो अगर आप गए हैं तो आपको पता होगा, बी ऑप्शन इसका जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the summer capital of British India was. तो बिल्कुल जी शिमला, हिमाचल में हमारा जो है, हिमाचल की कैपिटल है शिमला, तो वो पहले समर कैपिटल होती थी ब्रिटिश की, ठीक है। अब देखिए ये जो पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं ये Previous YEAR PAPER है ना, तो यही क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो बस इन्हीं की आपने अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। Which among the followings was sentenced to death by taking hemlock. तो बिल्कुल जी 85 की अगर हम बात करें, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। Last viceroy of British India is. अब देखिए वाइसराय लास्ट था लॉर्ड माउंटबेटन, तो लॉर्ड माउंटबेटन हमारा लास्ट वाइसराय था और ब्रिटिश वाइसराय था, ठीक है। अब फर्स्ट इंडियन वाइसराय कौन था? तो वो तो सी राजगोपालाचारी, याद रखिएगा, ठीक है। यानी कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ था तो लास्ट वाइसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। और उसके बाद ये लास्ट था अंग्रेज। उसके बाद फर्स्ट भारतीय वाइसराय कौन बना? सी राजगोपालाचारी, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। अब जो पोस्ट है वाइसराय की वो प्रेसिडेंट की पोस्ट होती है, ध्यान रखिएगा ना। तो आपको कमेंट करने को बोला था कि एड्स डे कब मनाया जाता है, तो पहले दिसंबर को मनाया जाता है। और कमेंट कीजिए इस बार जो एड्स डे मनाया गया, आप में से कुछ सी एच ओस भी लगी होंगी, तो एड्स डे आपने जरूर मनाया होगा, तो बताइए थीम क्या थी इस बार एड्स डे की, है ना। तो 88 का the Nobel prize winner of India arts, तो बिल्कुल जी ऑल ऑफ these, ये सारे जो है नोबेल प्राइज विनर है, टैगोर, सी वी रमन, अमर्त्य सेन, है ना। आर्मी डे कब मनाया जाता है? तो बिल्कुल जी आर्मी डे जो है 15 जनवरी को मनाया जाता है। तो 89 का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ठीक है। Which was the world first satellite? तो बिल्कुल जी स्पुतनिक जो है, स्पुतनिक वर्ल्ड की फर्स्ट सैटेलाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state of India known as B F H I state? तो Kerala, D option correct answer आ जाएगा। Asian Games is held once 4 years, ठीक है, यानी 4 सालों में एक बार जो होती है Asian Games. The sugar which found in urine of diabetes patients, तो बिल्कुल जी ग्लूकोज इसका सही आंसर आ जाएगा। तो ये बताइए सबसे ज़्यादा शुगर किस में फाउंड होती है, किसमें होती है ना? तो ये ऑप्शन देख लीजिए, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज, सुक्रोज, आप कमेंट कीजिए। The first metal used by man is, सबसे पहले जो है कॉपर की धातु का यूज़ किया गया था। तो नेक्स्ट है who was the father of cloning, तो बिल्कुल जी 95 का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। The story of my experiment with truth is written by, तो बिल्कुल जी ऑप्शन बी गांधी जी की बड़ी फेमस बुक है ये, ठीक है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। तो कमेंट कीजिए कौन सी सिटी में ये हुआ था। तो शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन सी जनवरी 30 को। Formation of Indian National Congress was, तो बिल्कुल जी 1885 में ए ओ ह्यूम द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। उस समय कौन से लॉर्ड थे? तो लॉर्ड डफरिन थे जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the prime minister of India is, तो देखिए करंट प्राइम मिनिस्टर है हमारे नरेंद्र मोदी जी। अभी जो है ये पुराना क्वेश्चन पेपर है तो उस टाइम मनमोहन सिंह जी थे, ठीक है। तो ये था Previous year question paper, ठीक है, MNS का। तो आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, सब दोस्तों का शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन आ सके। और वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए। Thank you.